एक शहर में झटपट नाम का धोबी रहता था। उसके पास एक गधा भी था। उस गधे से वो धोबी दिन भर कपड़े ढोने का काम करवाता था। इस कारण घास न मिलने से वह बहुत दुबला हो गया। उस दुबले गधे के पतलेपन को देखते हुए धोबी ने सोचा कि इस तरह तो ये गधा मर जाएगा, कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा। यह सोचते हुए वो शाम को जंगल से घर की ओर आ रहा था। तभी उसे रास्ते में एक शेर मरा हुआ दिखाई पड़ा। उसने फटाफट उसकी खाल निकालकर अपने पास रखी और घर को आ गया। उसने सोचा यह खाल गधे को ओढ़ाकर खेत में भेज दूंगा, जिससे खेत के रखवाले इसे शेर समझकर डरेंगे और इसे मारकर भगाने की कोशिश नहीं करेंगे और मेरा गधा घास खाकर मोटा ताजा हो जाएगा। धोबी की चाल चल गई। हर रात वह गधे को शेर की खाल पहनाकर खेत में भेज देता था। गधा भी रात भर खाने के बाद घर आ जाता और सुबह वापस वजन ढोने का काम करने लग जाता था। लेकिन एक रात गधा अपनी मस्ती में घास चर रहा था, तभी उसने एक गधेड़ी के रेंकने की आवाज़ सुनी और उसने सोचा कि ये कोई मेरी प्रेमिका होगी, मुझे बुला रही है शायद, और वो भी उस गधेड़ी की तरह रेंकने लगा। उसके रेंकने की आवाज़ सुनकर खेत के रखवाले सोचने लगे, ये आवाज़ तो अपने खेतों से आ रही है, और उन्होंने खेतों में जाकर देखा तो उन्हें शेर की खाल पहने हुए उस गधे को देखा। उन्होंने आव देखा न ताव, वो तो गधे पर लाठियां बरसाने लगे और कुछ ही देर में गधा वहीं पर ढेर हो गया। इस तरह उसकी वाचालता ने उसकी जान ले ली। तो मित्रों, आपने देखा कि एक छोटी सी गलती आदमी की जान ले सकती है, इसलिए हमेशा होशियारी से काम लेना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।